I am not a historian, but I like to write local history of cities, small towns and villages. Local history of such places may be very important, when ambeded and combined together with our national history gives us a true character of history. I am vinay kapoor और आज हम बात करेंगे बागपत के एक छोटे से गांव सिनौली में की गई खुदाई की, जिस पर मैंने एक पोस्ट पहले ही डाली हुई है, लेकिन इधर सिनौली पर यूट्यूब में पोस्टों की जैसे बाढ़ आ गई है। एनसीईआरटी की पुस्तकों में इतिहास बदलने की कार्यवाही शुरू भी हो गई और किताबें भी आ गई। सिनौली में मिले कंकालों व चैरियट के रेडियोकार्बन तिथिकरण से अनुमान लगा है कि यहाँ की कब्रें दो दो शून्य शून्य एक आठ शून्य शून्य ईसा पूर्व दिनांकित है। यहाँ मिले रथ और दो मुंह वाली तांबे की तलवार किन्हीं बड़े योद्धाओं के लगते हैं। रथ का आगमन आर्य सभ्यता के साथ हुआ माना जाता है, लेकिन यहाँ की तिथि सिन्धु घाटी सभ्यता काल से मिलती है, जिससे कुछ इतिहासकार आर्यों को ही सिन्धु घाटी सभ्यता से संबंधित होने का दावा कर रहे हैं। इन्हें बाहर से आए हुए नहीं मानते। सिन्धु घाटी सभ्यता के सभी प्रमुख स्थलों पर खुदाई के दौरान भी कंकाल मिल चुके हैं, लेकिन रथ पहली बार मिला है। डीएनए जांच रिपोर्ट से घोड़े के अवशेषों की भी पुष्टि हुई। इस कारण सिन्धु घाटी सभ्यता का संबंध वैदिक काल से जोड़ा गया है। वैदिक काल में अंतिम संस्कार की वर्णित प्रक्रिया ऋग्वेद में वर्णित प्रक्रिया जैसी ही है, जो खुदाई में मिले साक्ष्य जैसे ही है। खुदाई में महिला योद्धाओं के कटे पैर प्राप्त होना पुष्टि करता है कि वैदिक काल के समान इस सभ्यता में महिलाएं युद्धों में भाग लेती थी। इन आधारों पर सिन्धु घाटी सभ्यता के काल को ही वैदिक काल और वैदिक काल को हड़प्पन काल मान लिया है। लेकिन क्या केवल एक चैरियट मिलने से आर्य भारतीय ही थे, बाहर से नहीं आए थे, मानना उचित है? एक डीएनए नहीं बल्कि ऐसे अनेकों डीएनए मिलने से तथ्य की पुष्टि मानी जा सकती थी।